प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाशा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाये उसके लिए इस पाठे माला को सबस्क्राइब कर लें सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस हूग गया काम अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी शुक्रिया शास्त्री जी खास कर शास्त्री जग्विर ने मेरे लिए प्रार्तना करने के लिए जो बात कही प्रभू की दया है कि समय क्लास का समय हो गया तब तक मैं स्वस्थ हो गया मुझे काफी सालों से ब्लड प्रेशर की भी तकलीफ है डाइबिटीज की भी तकलीफ है विश्वा सिगंड मेरे लिए प्रार्तना करें क्योंकि मेरी दौड अभी पूरी नहीं हुई है और इस दौड को दौडने के लिए काफी और जा की जरूरत है हम काफी हफतों से इस बात के बारे में चर्चा कर रहे थे कि दुनिया हमारी लिए जाल लगाती है और मैंने ये बात बार बार याद दिलाई कि माबाप इतने लापरवा हो गए है कि वे स्वैम तो जाल को समझते नहीं है बच्चों को समझाना बहुत दूर की बात है और जब बच्चे जाल में फस जाते हैं तब उसके बाद आंसू बहाते हैं इससे कोई फाइदा नहीं क्योंकि जो नुक्सान होना था वो हो गया कहावत है अब पच्चताय तो होत क्या जब चडिया चुक गई खेत चडिया दाना चुक के उड़ जाए उसके पहले हमें चडिया को खेत में उतरने से रोकना पड़ेगा इस संबंदित काफी क्लासस हमने पिछले दिनों देखे थे आज मैं प्रभू के वचन से एक नया विशे लेना चाहता हूँ और आप लोगोंने नोट किया होगा कि आज जो बैनर आया था नोटीस के साथ जोचित्र आया था उसमें टाइटल है बुद्धि मतीस्त्री ये टाइटल मैंने नहीं ढूंडा है बलकि प्रमेश्वर के वचन में ही ये टाइटल हमको मिलता है नीति वचन 14 हुए अध्याय के पहले पद में हम देखते हैं नीति वचन 14 का एक हर नीति वचन 14 का एक हर बुद्धि मान स्त्री सही हिंदी बुद्धि मती है बाइबल के जब अनुवाद हुआ था तब ये अंग्रेजों ने किया था इसलिए इसमें गलती आए है हर बुद्धि मती स्त्री अपने घर को बनाती है पर मूड स्त्री उसको अपने ही हाथों से धा देती है मा और बाप का परिवार में रोल अलग-अलग होता है सारी दुनिया में ये देखा गया है बस एकाद दो अपवाद को छोड़ कर सारी दुनिया में ये देखा गया है कि परिवार का मुखिया पिता होता है दो चार दुनिया में कल्चर्स हैं यहां स्त्री प्रधान समाज होता है लेकिन ये स्त्री प्रधान समाज अपवाद है स्त्री प्रधान समाज में शादी के बाद लड़का अपने माबाप को छोड़ कर लड़की के घर में जाके रहता है इंदुस्तान में हैं इस तरह के दू-तिन कल्चर लेकिन उन अपवादों को छोड़ दिया जाए तो बाकी लगबग सभी दुनिया के जितनी संस्कृतियां है उसमें पुरिश प्रधान, परिवार पुरिश प्रधान होता है पुरिश के आसपास खूमता है, पुरिश सब कुछ डिसाइड करता है इस कारण परिवार के निर्मान में या परिवार की स्थापना में स्त्री का जो स्थान है उसको कई बार हम भुला देते हैं नजर अंदाज कर देते हैं इसमें कोई शक नहीं है कि सारी दुनिया में परिवार पुरिश प्रधान होते हैं पुरिश उसका हेड होता है और परमेश्वर ने भी ऐसा ही रखा है लेकिन उसका मतलब यह नहीं है कि स्त्री का रोल ना के बराबर है बलकि परिवार की स्थाप ना में और परिवार को सही दिशा में ले जाने में स्त्री का रोल पुरिश से भी अधिक होता है आप कहेंगे कि यदि स्री का रोल पुरिष से अधिक होता है तो स्री को क्यों परिवार का हेड क्यों नहीं बना देते ये परमेश्वर की इच्छा है परमेश्वर ने पुरिष को परिवार का हेड बनाया है परमेश्वर ने पुरिष को चर्च का हेड बनाया है elders हमेशा पुरिश होते हैं उसके पीछे परमिश्वर की अपनी योजना है क्यों है ये भी प्रभु ने मदद की तो कभी न कभी हम देखेंगे लेकिन पुरिश परिवार का head है या मुखिया है उसका मतलब ये नहीं है कि स्त्री का जो role है वो कम है इसका एक को दाहरन बताकर मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ हम जानते हैं मसीही परिवारों में हमें उम्मीद करते हैं कि पिता भी आत्मिक होगा मा भी आत्मिक होगी एक आदर्ष परिवार के बारे में ये हमारी उम्मीद है और आदर्ष यदी यदि हर परिवार आदर्श हो तो उसमें पिता भी बहुत आत्मिक होगा मा भी बहुत आत्मिक होगी लेकिन हम जानते हैं कि आदर्श चीजें कम होती है आदर्श हम पसंद करते हैं हम चाहते हैं लेकिन पाप स्वभाव के कारण इवन हम जो लोग आदरश परिवार चाहते हैं हम कई बार अपने आदरश परिवार को अपने स्वयम की मूड़ता के कारण अपने स्वयम की लापरवाही के कारण अपने स्वयम की जिद्द के कारण बरबात कर देते हैं ऐसे परिवारों के बारे में काफी अनुसंधान हुआ है जिसमें एक अनुसंधान आज शाम को मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अनुसंधान ये है, मान के चलो कि पिता आत्मिक है, मा अनात्मिक है, इसका असर बच्चों पे क्या होता है। दूसरी और मान के चलिए कि पहला केस मा आत्मिक है पिता अनात्मिक है दूसरा केस मा अनात्मिक है पिता अनात्मिक है बच्चों के उपर इसमें से किसका असर ज़्यादा होता है पिता अनात्मिक है उसका असर ज़्यादा होता है या मा अनात्मिक है उसका असर ज़्यादा ह होता है ये एक या दो नहीं पचासों बार इसके ओपर अनुसंधान हो चुका है और इन अनुसंधानों से ये बात स्पष्ट हो गई है यदि पिता अनात्मिक हो लेकिन मा बेहद आत्मिक हो तो ज़्यादा तर बच्चे आत्मिक रहते हैं लेकिन पिता आत्मिक हो मा अनात्मिक हो तो सारे के सारे बच्चे बरबाद हो जाते हैं मैं फिर से याद देलाना चाहता हूँ, ये कोई मेरी वाणी नहीं है, नहीं मैं कोई कहानी सुना रहा हूँ, इस फिशे पे पचासों अनुसंधान हो चुके हैं, और हर अनुसंधान ये बताता है, कि पिता अनात्मिक हो, लेकिन मा आत्मिक हो, तो इस बात की बहुत अधिक स अमभावना है कि बच्चे आत्मिक होंगे, इसलिए कई शराबी, कबाबी, लुच्चे लोगों के बच्चे आत्मिक निकलते हैं, इसलिए कि मा आत्मिक है, लेकिन यदि पिता आत्मिक हो और मा अनात्मिक हो, तो शत प्रतिशत बच्चे बरबाद हो जाते हैं, क्यों, इसके कारण है, पिता भले ही घर का हेड हो, मुखिया हो लेकिन बच्चों के साथ आदिक्तम समय कौन बिताता है मा बिताती है, बच्चा पैदा होते ही मा की छाती पर लिटा दिया जाता है एक बहुत कॉमन प्रैक्टिस है, मा की छाती पर नवजात शिशु को लिटा न उसके पीछे कई वैज्ञानिक कारण है वहां से लेकर जीवन में आखरी समय तक पिता की तुलना में बच्चा मा के साथ अधिक समय बिताता है ओ सकता है इसके अपवाद हो, दुनिया में हर चीज का अपवाद है ओ सकता है पिता गर बैठके नोकरी करता हो, मा बाहर जाती हो तो फिर पिता को ज़्यादा समय मिलता है लेकिन अपवादों को छोड़ दें सामन्य परिवार में पैदाईश के उस छंड से लेकर जीवन के लगबग आखरी समय तक बच्चे मा के साथ अधिक समय बिताते हैं और इस कारण मा का प्रभाव बच्चे पर अधिक होता है और इस कारण यदि मा अनात्मिक हो यदि वो बात बात में इसरों की बुराई करती हो पर निंदा दूसरे की निंदा बात बात में यदि वो आत्मिक बातों के उपर प्रश्न चिन्न लगाती हो बात बात में अपने पती की बुराई मतलब बच्चों की पिता की बुराई करती हो तो यकीन रखिए कि दस मेंसे नो बच्चे ना केवल बर्बाद हो जाएंगे हमेशा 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 के लिए बर्बाद हो जाएंगे उनको सही रास्ते पर लाना मुश्किल हो जाएगा ऐसी मा के लड़के लुच्चे निकलेंगे और ऐसी मा की लड़कियां खासकर इकी स्विश शताबदी के समाज में नमबर वन छिनालें बन जाएगी गलती हमारी है इसलिए प्रभू का वच्चन कहता है कि हर बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है हम जानते हैं कि मकान जो लोग मकान में रहते हैं वो लोग नहीं बनाते हैं और यदि दुनिया का जो मकान है यदि उसके बारे में होता ये कथन, ये स्टेटमेंट यदि उसके बारे में होता तो हर स्त्री अपने घर को बनाती है, ये इट पत्थर चूने गारे के मकान के बारे में नहीं है, यहां हर स्त्री जिस घर का निर्मान कर रही है, उसकी बात हो रही है, ये अपने बच्चे और अपने पती के साथ जो परिवार है, उसके निर्मान की बात हो रही है, और प्रपु का वचन स्पष्टतया कहता है कि हर बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है स्त्रीयों के मन में ये एक प्राकृतिक इच्छा परमेश्वर ने रखी है कि एक पर्टिकलर उमर के बाद शादी करें घर बसाएं ये उनको सिखाने की जरूरत नहीं है बच्पन में ही हम देखते हैं कि जादा तर लड़के खिलोने के रूप में उनको ट्रक चाहिए उनको टैंक चाहिए उनको बंदूग चाहिए जबकि लड़कियों को गुड़े गुड़िया और उसके अलावा कीचन के चूले परतन वगएरा इस तरह के खिलोने चाहिए लड़किया गुड़े गुड़िया का खेल रह चाहिए लड़के बंदूग से खेलते हैं बच्पन में मैं खिलोनों की बात कर रहा हूँ मेरी भी दोनों दो बच्चे हैं अभी भी मुझे याद है बच्पन में जब मैं एक बार अपने एजुकेशन के लिए विदेश केया बेटे से पूछा तुझे क्या चाहिए वो बोला डैड़ी मुझे एक ट्रक लाके देना बिटिया से तुमको क्या चाहिए मुझे गुडिया चाहिए एक स्वाभाविक जुकाव उनके मनों में परमेश्वर ने दिया है तो हर स्त्री के मन में एक स्वाभाविक जुकाव प्रभु ने दिया है कि समय आने पर मैं शादी करना चाहती हूँ और मैं अपने जीवन साथी के साथ एक परिवार बसाना चाहती हूँ, यहाँ नीति वचन चवदहुए अध्याय में उस परिवार को बनाने के या परिवार के निर्मान की बात हो रही है, मिठी पत्थर के जो मकान है उसके निर्मान की बात नहीं है, और प्रभु का वचन स्पष्टितेया कहता है कि हर बुद्धिमान स्री अपने घर को बनाती है, सवाल यह है कि बुद्धिमान शब्द यहां क्यों जोड़ा गया है, यदि हर स्त्री के मन में परिवार बसाने की इच्छा है या यदि लगभग हर स्त्री के मन में परिवार बसाने की इच्छा है तो यहाँ प्रभु का वचन सीधे सीधे ये क्यों नहीं कह देता कि हर स्त्री अपने घर को बनाती है उसका कारण यह है शादी करना परिवार बसाना यह गुड़े गुड़ियों का खेल नहीं है जब वो छोटी सी बच्ची थी तब जरूर गुड़े गुड़िये का खेल उसने खूब खेला होगा लेकिन परिवार को बसाना ये गुड़े-गुड़ियों का खेल नहीं है उसके लिए बहुत अधिक बुद्धी की जरूरत है और इसका सही सही अनुवाद इस शब्द का सही अनुवाद है ज्यान से परिपूर्न स्त्री अपने घर को बनाती है बुद्धी और ग्यान में थोड़ा सा फरक है बुद्धी तो हम सबको है इसलिए तो हम स्कूल का एक्जाम पास करा है कॉलेज का एक्जाम पास करा है इतनी बुद्धी तो है बुद्धी अलग चीज है ग्यान अलग चीज है जब हम अपने जीवन में जो भी आनुभव होता है बुद्धी के आधार पर जब उस आनुभव का मूल लियांकन करते हैं उसके अलावा जब अपनी मां से तमाम तरह की बातें सुनते हैं अपने पिता से तमाम तरह की बातें सुनते हैं उसके अलावा प्रभू का वच्चन जब सुनाये जाता है तब उसमें तमाम तरह की बातें सुनते हैं और इन सब के अलावा हम दिन प्रती दिन जो जानकारी हमारे मनों में जाती है उस जानकारी को सुनते हैं तब इन सब का जो मिश्रण है जो ओरिजिनल की तुलना में अतिश्रेष्ट होता है उस मिश्रण को ज्यान कहा जाता है बुद्धी से और भी आगे की चीज है बुद्धी में बहुत सारी चीज़ें आती है, जानकारी आती है, एजुकेशन आता है, मास से सुनी भी बाते आती है, पिता से सुनी बाते आती है आप सब जानते हैं कि आप सब को मिठाईयां बहुत पसंद है डाइबिटीज होते हुए भी मुझे मिठाईयां बहुत पसंद है जिस मिठाई को हम चाव से बजार से खरीद कर लाते हैं या जिस मिठाई को घर पे बहुत चाव से बनाये जाता है उस मिठाई को बनाने के लिए जो आटा या बेसन या रवा उपयोग में आता है उसमें जो चीजें पढ़ती हैं उन चीजों को सीधे सीधे मूँ में डाल दिया जाए तो मिठाई का स्वाद आएगा क्या? नहीं आएगा यदि आप मिठाई खरीने दुकान जाएं तो दुकानदार यदि मिठाई बनाने के लिए जो कुछ उसमें पढ़ता है वो सब आपको एक डब्बे में दे दे और आपसे कहें कि भाईया खा लेना और मान लेना कि ये मिठाई है क्योंकि इनी चीजों से तो मिठाई बनती है आप लेंगे क्या? नहीं इसी तरह से हमको ज्ञानवान या ज्ञानवती बनाने के लिए पचासों प्रकार के घटक, पचासों प्रकार की चीजें उसमें पढ़ती है जिसमें एजुकेशन है, प्रभु के वचन का ज्ञान है मां से जो उपदेश मिलता है वो है, पिता से जो उपदेश मिलता है वो है इस तरह से पजमेश्वर ने तमाम तरह के सूर्स या सुरोत रखे हैं जहां से हमको ज्ञान मिलता है वो सारा का सारा ज्यान जब सही तरीके से मिक्स किया जाता है, मिलाय जाता है, तब मिठाई बनती है, आप पूछेंगे कि एक ही परिवार में अलग-अलग बच्चे क्यों? क्यों? अलग-अलग परकार का ग्यान दिखाते हैं, कोई तो बहुत ग्यानवान होता है, उसी माबाप के अंडर, जो ट्रेन किया हुए एक और बच्चा है, वो बिलकुल मूर्खों के समान वे अभार करता है, उसका भी कारण है, आप स्वैम जानते हैं कि आप ये शहर में र पराबर डिमैंड पाते हैं क्या, नहीं, वो भाई रेंजीत जहां रहते हैं, ग्वालियर के भाई रेंजीत, उनके घर से, मुश्किल से एक किलोमीटर दूर, एक जगह है कटवराताल, जब भी वो ग्वालियर से आते हैं, अभी पिछले दिनों आये थे, तो पूछते हैं सर आपके लिए क्या क्या लाओं, तो पहली फरमाईश होती है, कि वो कटवराताल वाले की मीठी कचोड़ी ले आना, इस बार तो बाकाइदा बड़ा बकसा, और साथ में बड़ा जग उसका जूस लेकर आये थे, ग्वालियर में, ग्वालियर तो बहुत बड़ा शहर है, और हलवाईयों की संख्या सैकड़ों मेंने हजारों में हैं, सब जगे कचोड़ी बनती है, तो बाकियों का क्यों मंगाते हैं, यह कटवराताल वाले की कचोड़ी क्यों मंगाई जाती है, इसलिए कि सभी लोग एक ही चीज मिला कर कचोड़ी बनाते हैं, लेकिन कुछ जब वो गौलियर से आते हैं, तो एक चीज और मैं मंगाता हूँ, वो है बहादुरे के घी के लड़ू, इस बार भी लाए थे, बहादुरे के घी के लड़ू, सभी लोग घी के लड़ू बनाते हैं, तो बहादुरे में क्या विशेश है, विशेश ये है, कि ये सभी लोग एक ही चीज मिलाकर मीठी कचोड़ी या लड़ो बनाते हैं लेकिन तरीके तरीके में फर्क है उसी तरह से जब मैं और आप जीवन में ग्यान प्राप्त करते हैं तब उस ग्यान को इस रीती से पाते हैं इसके उपर भी डिपन करता है हम मैंसे कई लोग ऐसे हैं माबाप जो भी बोलते हैं बस बढ़ बढ़ करते हुए उसको सुन लेते हैं बच्चों की आदत होती है मम्मी डाड़ी से कहने की मम्मी आप क्या जानो पापा आप क्या जानो दुनिया बहुत बदल गई आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं इनमें यदी ऐसा कोई बच्चा है या ऐसा कोई बच्ची है जिसने एक भी बार यदी अपने माबाप से पूछा हो मम्मी आपको क्या मालूम पापा आपको क्या मालूम याद रखना मेरे प्रिये बच्चे तुमने एक बहु गलत बात बूल दी है तुमारे माबाप हो सकता है तुमारे बराबर बुद्धिमान ना हो हो सकता है तुम जैसे अंग्रेजी मीडे में पढ़ रहे हो वैसे अंग्रेजी मीडे में वे नहीं पढ़े हैं इसके बावजूद याद रखना कि वे तुमारे माबाप हैं और इस याद रखना कोई भी मसीही बच्चा या बच्ची अपने माबाप से ये ना बोले कि आपको क्या मालूम, आपको नहीं मालूम है, उनको मालूम है इसलिए प्रभु ने उनको तुम्हारा पिता या माता बनाया है, हाँ ये हो सकता है कि कुछ एरियाज में वे लोग तुम्हा से मैं याद बच्चों को याद दिलाना चाहता हूं, मेरे प्रिये बच्चों, तुमको माबाप से, प्रभु के वच्चन से, प्रभु के दासों से, और तुम लोग जो किताब पढ़ते हो, उन में से जो ग्यान मिलती, जो मुद्धी मिलती है, उसको सही रीती से ग्रहन कर उसको सही रीती से मिक्स करके जिस तरह से सर्वोतम हलवाई अपने सर्वोतम प्रिपरेशन बनाता है उस तरह से तुम अपने जीवन को गूंत कर बनाने की कोशिश करना तुम कभी इस बात पर नहीं पच्चताओगे कि तुम बहुत बुद्धिमान हो गए मैं फिर से पूछना चाता हूँ मेरे पर ये बच्चों ऐसा कोई व्यक्ति है कि जिसे इस बात का पच्चतावा हुआ कि मैं बहुत बुद्धिमान हो गया हूँ नहीं बलकि जो लोग जितने जादा वो धिमान होते हैं उतने ही अधिक उनका जीवन सफल होता है उतना ही अधिक वे दूसरों के लिए अनुग्रह का कारण बनते हैं उतने ही अधिक समाज का कल्यान कर पाते हैं तो इस कारण मेरे पिए बच्चों तुमारे माबाप तुमसे जो बोलते हैं उनको ध्यान से सुनो कभी भी माबाप पलट के यह मत बोलना कि ममी तुम क्या जानती हो पापा आप क्या जानते हैं दुनिया बदल गई है दुनिया कंटीनिली बदलती है उसका मतलब ये नहीं है कि इस तरह की अन्होनी बातें बोला करो ओके तो ध्यान से सुनो पहले तो मेरे प्रिये बच्चों तुमको जो भी तुमारे माबाप तुमारी एसेंबली में तुम जो पढ़ते हो और प्रभू के वचन से और स्कूल से जो कुछ मिलता है उसके द्वारा तुमारा ज्यान तुमारी बुद्धी बढ़ती चली जाये इसके लिए लगातार कोशिश करना अब वापस आते हैं उस पत पर हर बुद्धिमान स्थ्री अपने घर को बनाती है या ड्यान से भरपूर हर स्थ्री अपने घर को बनाती है बहनों को मैं याद दिलाना चाहता हूं कि स्थ्री योनी में जन्म लेने के कारण हर स्त्री अपने आप में ज्ञानवान या बुद्धिमती नहीं बन जाती है मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं स्त्री के रूप में जन्म लिया तो उसका मतलब ये नहीं है कि आप ज्ञानवती हो जाएंगी नहीं पुरिश ना तो पुरिश ना स्त्री जन्म के द्वारा ज्ञानवान होते हैं नहीं होते हैं आप कहेंगे कि ओके ब्रदर समझ गए लेकिन अब तो हम जीवन में सेटल हो गए हैं शादी हो गई है परिवार हो गया है और चार बच्चे हो गए हैं अब मैं अपने बुद्धी या ज्ञान के बारे में क्या करूँ अब तुम बुद्धी और ज्ञान में कोई फरक नहीं पड़ सकता ये गलत है ये गलत सोच है जीवन में ऐसा कोई छंड नहीं है जब हमारी बुद्धी और ज्ञान का विकास रुख जाता है हम में से हर व्यक्ति अपने मृत्यों के समय तक जीवन में बुद्धी और ज्ञान को प्राप्त करता ही रहता है मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ जो सत्तर सत्तर असी असी साल की उमर में नई बातें सीखने की कोशिश करते है जब उनसे पूछा जाता है कि सत्तर के हो गए हो असी के हो गए हो नबे के हो गए हो अब इस बात को सीखने से क्या फाइदा होगा तो इन में से कई लोगों का जवाब यह होता है, जयान कभी बुरा नहीं होता है, बुद्धी कभी बुरी नहीं होती है और ये सही है, ये देखा गया है कि जो लोग 80-90 साल की उमर में नई चीजों को सीखने की कोशिश करते हैं, उनके जीवन में सारे जीवन पर उसका आसर होता है उत्तर भारत में तो पत्थर का कोईला सब जगह होता है, अब तो हलवाई लोग गैस का प्रयोग करने लगे हैं, लेकिन इसके बावजूद पत्थर का कोईला सब जगह चलता है पत्थर का कोईला बहुत तेज गरम अगनी देता है, जब पत्थर का कोईला तेज अगनी देता है उस समय या तो दुकानदार या तो हलवाई, या हलवाई के साथ जो लड़का या उसके सहायक लोग हैं, वो एक लोहे का एल शेप का एक डंडा लेके उस चूले में नीचे से जो कोईला है, उसको हिलाते हैं, क्यों हिलाते हैं, जिससे की जलते हुए कोईले पर जो राख जम जाती है और जो राख जलते हुए कोईले की गर्मी को सप्रस कर देता है, वो राख नीचे को गर जाए, जिससे की कोईले की अगनी और तेज हो जाए जो लोग सतर साल, असी साल, नबे साल की उमर में नई चीजें सीखने की कोशिश करते हैं, वे मूर्ख नहीं हैं, वे लोग एग्जैक्ली वही कर रहे हैं जो पत्थर का कोईला जलते समय, उसमें बीच में, एल शेप के लोहे के रौड से, उन अंगारों को हिलाये जाता है जिससे कि उसके उपर से राक नीचे गर जाए, आग तेज हो जाए, मैं आप लोगों से जो बात कर रहा हूँ, मैं स्वैम ये कारिय करता हूँ, इस साल मैंने सतर साल की उमर में प्रवेश किया, सतर तक पहुँचने के बाद इच्छा होती है कि आप विश्राम करो, लेकिन मैं याद दिलाना चाहता हूँ, मैंने 65 साल की उमर में दुनिया की सबसे कठिन भाषा, भाषाओं में से एक है आरवी, आरवी राइट से लेफ्ट को लिखते हैं, अपनी भाषा अपने लेट से राइट को लिखते हैं, वो लोग राइट से लेफ्ट को लिखते हैं, स्व उनकी भाषा में सिर्फ दो या तीन स्वर हैं, इसके बावजूद मैंने अर्भी भाषा का अध्यान 65 साल की उमर में शुरू किया, अभी भी चल रहा है, और यहां केरल में तो अर्भी देशों से बहुत सारे खाने के डब्बे वगरा आते हैं, उसमें अर्भी में जो लिख जा रहा, मैं अर्भी में धारा प्रवाह बोलूँगा या नहीं बोलूँगा, इसके कोई गैरंटी नहीं, फिर मैं काहे को एक फाल्तु अपने दिमांग को लोड कर रहा हूं, यह फाल्तु नहीं है, यह वही प्रक्रिया है, जो लकडी के, जो पत्थर के कोईले को जलाते समय, बीच बीच में अंगारों को नीचे से जो हिलाया जाता है, वही प्रक्रिया है, कि हिलाने से अंगारे के उपर जो राख जमी है, वो राख नीचे को गरती चली जाएगी, अंगारे तेज हो जाएंगे, इसलिए मैं सीख रहा हूं, और मैं आपको जो बता रहा हूं कि सीखने की कोई उमर नहीं होती है हर उमर में आदमी को सीखना चाहिए उसका अपने स्वयम के जीवन से एक उदाहरेंड इसलिए दे रहा हूँ जिससे आपको ये बात समझ में आजाए कि मैं आपको जो बता रहा हूँ ये सर्फ थियोरी नहीं है ये सैद्धांतिक ज्यान नहीं है मैं स्वयम भी उसका पालन करता हूँ इस आधार पर उस पद को फिर से हम पढ़ें हर एक ज्यान से परिपूर्ण स्थ्री अपने घर को बनाती है इसके बारे में कोई बहन ये न कहें कि शास्त्रे अंकल हमने तो शादी भी कर ली बच्चे भी हो गए और उनमें दोचार की शादी भी हो गए उनके भी बच्चे हो गए अब हमें बुद्धिमती बनूँगे अब मैं क्या ग्यान से परिपूर्ण बनूँगे ये आपके गलत फहमी है एक अच्छी मा अच्छी से मेरा मतलब जो परिपक्व है ऐसी मा की विशेष्टा ये है कि बच्चे मरने तक मा से एडवाइस मांगते हैं बाप से सुझाओ मांगने में कई बार लड़कियों को और लड़कों को हिच की चाहट होती है खास कर कठिन बातों में लेकिन मा से जाकर कोई भी एडवाइस कोई भी सुझाओ मांगने में उनको उतनी हीच की चाहट नहीं होती है कारण क्या है? जैसा मैंने पहले बताया था कि भले ही हमारा समाज पुरिश प्रधान हो भले ही पुरिश घर का मुखिया हो लेकिन मा बच्चों से पुरिश की तुलना में बहुत ज़्यादा क्लोज होती है बच्चे आकर अपनी गलतियां, अपनी शरारत, अपनी निराशाएं सब कुछ पिता की तुलना में मा को बताना पसंद करते हैं और मैं ऐसे कई परिवारों को जानता हूँ जहां मा की मृत्यों के समय तक बच्चे उनसे एडवाईस, सुझाव मांगते थे सब परिवारों में ऐसा नहीं होता है इसलिए कि सब परिवारों में स्त्रियां बुद्धी से परिपूर्ने नहीं होती है ये भी इस बात को हम अच्छे तरह से याद रखें हर परिवार में ना तो पुरिश ऐडियल होता है ना स्त्रिया आइडियल होती है आदर्ष नहीं होती लेकिन इस तरह के बहुत सारे परिवार है जहां स्त्रियां बुद्धी से परिपूर्न होती है उनके बच्चे इस बात को समझते हैं और मा जब तक इस दुनिया में है जीवित है तब तक उनके बच्चे जिनके खुद के बच्चे हो चुके होते हैं वो आकर मा से सुझाओ मांगते हैं यकीन मानिये मैं इस तरह के कई परिवारों को जानता हूं कि सत्तर-सत्तर 888 साल की उमर की मा से जाकर बच्चे प्राइवेटली उनको जो पूछना होता है वे बातें जो किसी और को नहीं बताई जा सकती हैं पहले मा को consult करते हैं, मा से पूछते हैं, ये है बुद्धी मती स्ती अपने घर को बनाती है का मतलब, हर एक बुद्धी ज्यान से परिपूर्न स्ति अपने घर का निर्मान करती है, आज जो माएं प्रभु का वच्चन सुन रही हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ आपका बेटा या आपकी बेटी आपके साथ समय बिताता है क्या आप शायद के नहीं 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 वो बिलकुल समय नहीं बिताते यदि आपका जवाब यह है तो मैं आपको आपसे कहना चाहता हूँ ये गलती बच्चे की नहीं है गलती आपकी है आप यदि बद्धी और ग्यान से परिपूर नस्तरी होती तो सुबह जो बच्चा पैदा हुआ तब से आपने बच्चे को ये आदत डाल दी होती कि वो हर बात आपके साथ शेयर करे हर बात आपके साथ हर बात आपके साथ सहभ खभागिता करे, आप कहेंगे कि आजकल के बच्चे ये सब नहीं करते हैं, शास्रे अंकल, आजकल के बच्चों को मैं एच्छितर से जानता हूँ, मेरी मिनिस्ट्री का एक बहुत बड़ा हिस्सा बच्चों और जवानों के बीच में बीचता है, उनके घरों में क्या होता है ये मैं जानता हूँ और इसलिए मैं यकीन दिलाना चाहता हूँ कि आजकल के बच्चे कई बातों में बदल गए हैं लेकिन मा की ममता, मा का स्नेह और मा का बुद्धी से भरा हुआ जो परामर्श है अडवेस आज भी उनके मन में उसके लिए बहुत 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 अधिक इबत है बच्चे नहीं बदले हैं हम हैं, जो ला परवा हो गए हैं हमारा समय, अब इतनी सारी आल्टु बातों के पीछे जाता है कि बच्चों को देने के लिए हमारे पास समय ने और हम बच्चों को दोश देते हैं इसके पहले एक बार जब मैं बच्चों के बारे में पजमेश्वर के वचन से आपको बता रहा था तब मैंने एक बच्चे के बारे में बताया था जो मुश्किल से 12-15 के बीच का होगा, ये घटना आज से 25 साल पहले की है, आज वो लड़का शादी शुदा है, दो बच्चे हैं, आज भी हमारी मुलाकात होती है, आज से 25 साल पहले, 12-15 के बीच में उसकी उमर होगी, उसकी जीवन में एक बड़ी विकट समस्या आ गई थी, बहुत ही विकट समस्या, मुश्किल से 12 ये 15 साल का होगा, लेकिन स्त्रियों के प्रती सीमा से अधिक आकरशन, अपनी उमर की लड़कियों के प्रती कोई आकरशन नहीं, लेकिन क्लास टीचर और अन्डी टीचर्स के प्रती सीमा से परे आकरशन, आपका बच्चा ये दिया कर आपसे बोले, तो आपका क्या रियक्शन होगा, जादा तर मसीही माएं कहेंगे, हाई मा, तु कैसी गंदी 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 बातें सूचता है, परिणाम क्या होगा, उस बच्चे को जो समस्या है, उसका हल तो हो नहीं पाया, आईंद कभी वो स आपको नहीं बताएगा और जैसे अचार पुराना होते होते उसका गैस बढ़ता चला जाता है इस बच्चे की समस्या बढ़ती चली जाएगी और वो बरबाद हो जाएगा लेकिन ये बच्चा जो मेरे पास लाया गया था जिसकी समस्या मैंने एक सिटिंग में सिर्फ एक ब हीरो कौन था इस काउंसलिंग का हीरो या हीरोईन उसकी माँ थी उस महान माँ ने बच्चपन से अपने बच्चों के साथ हर चीज खुल कर बातचित करने शेयर करने की आदत डाल दी थी इस आदत के कारेंड जब इस बच्चे के मन में ये समस्या आने लगी तो कहीं इदर उदर जाके अपने मित्रों वगेरा को बता कर बर्बाद होने के बदले उसने सीधे सीधे जाकर माँ से ये बात कही माय ने भरपूर उसकी मदद करने की कोशिश की लेकिन वो उस समस्या को हल नहीं कर पाई इसमें कोई ताज्यूब नहीं है देखे बच्चे अपने जीवन में जो समस्याएं उनके जीवन में जो आती हैं उनमें हर समस्या का हल ना तो माँ के पास होता है ना पिता के पास होता है प्रभू ने इसलिए तो हमको एक समाच के रूप में रखा है जिससे कि यदि एक समस्या हम हल ना कर पाएं तो अपने से ज़्यादा आनवभवी एक व्यक्ति से पूच सके तो इस मा ने दो या तीन साल इस समस्या को हल करने की कोशिश की नहीं हल कर पाई लेकिन उसने एक बात का ख्याल रखा कि बच्चा खुल कर हर बार मा को बताता चला जाया और मा ने कभी उससे यह नहीं कहा कि हाई मा तू कैसी गंदी बाते सोचता है तू कैसी गलत बाते नहीं मा ने हमेशे उसकी समस्या को समस्या के रूप में गंबिरता से लिया और बो तो मा उसके सर पर हात रखकर प्रार्थना करती थी, यहां आगे बढ़ने से पहले माउं से एक बात मैं पूछूँ, आप मैं से कितनी माएं हैं जो अपने बेटे या बेटी के सर पर हात रखकर प्रार्थना करती है, बच्चों के लिए प्रार्थना करना ही हमारे परिवारो में एक गैर बात हो गई है, सर पे हाथ रखके प्रार्थना करना तो, मैंने तो बहुत कम देखा है, बहुत ही कम देखा है, जबकि ये लड़का जब भी आकर, मां से कहता था, मम्मी आज ऐसा हुआ, तो मम्मी कहती थी कि बेटा, इसका हल निकालना पड़ेगा, मैं आओ, अपन प्रार्थना करें, मां बच्चे को अपने पास बैठकर, सर पे हाथ रखके, आसुओं के साथ प्रभू से प्रार्थना करती थी, कि प्रभू, बेटे की ये समस्या है, इसका हल जरूरी है, क्योंकि ये एक असामा इन्य समस्या है, उस वीर मा को मैं से लूट करता हूँ, तीन साल के बाद, अचानक जब उन्होंने एक नोटीस देखा, कि उस क्याम्प में मैं मुख्य वक्ता हूँ, तब अचानक उनको पवित्रात्मा की प्रेर ना हुई, कि बेटे को लेकर मेरे पास आए, जब उस कॉन्फरेंट्स में आई, तो बहुत ही प्राइविटली उन्होंने मेरे पास आकर, अपना परिचे दिया, मेरे ही एक सहकर्मी की बहन निकली, उसने कहा कि अंकल, आप मुझे नहीं जानते हैं, आपको बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ, आपकी सेवा शिश्रूशा के बारे में जानती हूँ, और मेरी समस्या बड़ी विकट है, समस्या ये है, मैंने कहा कि, तुम बड़ी वीर माँ हो, कि अपने बच्चे के साथ, इस तरह का व्यवहार रखा, कि वो लड़का आके हर बार तुमको बता देता है, कोई और माँ होती तो वो तो सीधे कहती, कि बापरे कैसी गंदी बाते तुमारे मन में आती हैं, लेकिन तुमने बच्चे को दोश देने के बदले, बच्चे की समस्या को ढूंड कर उसका हल निकालने की कोशिश की, चूंकि तुम काउंसिलिंग में ट्रेंड नहीं हो इसलिए, समस्या कम मूल कारेंड तुम ढूंड नहीं पाई, लेकिन कम से कम तुमने उस बच्चे को सपोर्ट किया प्रार्थना के द्वरा सपोर्ट किया बड़ी वीर मा हो कहकर फिर मैंने कहा कि अब बेटे को मेरे पास लाओ और बेटे को बता दो कि जिस तरह से तुम से बोलता है खुलकर वैसे ही इस अंकल से बोलना है क्योंकि ये अंकल मेरे बड़े ब्रदर है बिल्कुल ऐसा ही उनने ने किया जाके पहले तो बेटे को सब कुछ बताया उसके बाद बेटे को मेरे पास लाई और बोली कि देखो ये मेरे बड़े भाई है मेरी मुलाकत इन से पहली बार हुई है लेकिन मैं इनको बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ और मैंने हमेशा इनको अपना बड़ा धाई माना है और मुझे मालूम है कि ये तुमारी समस्या कोई हल कर सकता है तो ये बड़े ब्रदर है इसलिए बिना किसी तरह से छुपाए बिना किसी तरह से हिच की चाए सब कुछ ही संक्ल को बता देना ऐसा ही हुआ मैंने पूछा कि बेटा तुमारी समस्या के बारे में मम्मी ने मुझे कुछ आइडिया दिया है लेकिन मैं तुमारी मुझे सुनना चाता हूँ और बिना किसी तरह से हीच की चाये तुम सारी घटनाएं मुझे बताओ चूंकि उसे ये सारी बातें खुल कर अपनी मां से बोलने की आदत थी और चूंकि उसकी मांने कभी उसको इस बात पर डांटा नहीं था अपमान नहीं किया था उलाहन नहीं दिया था इस कारण उसने खुल कर मुझे बताई बात बताई समस्या ये है अंकल वहां से मैंने एक-एक करके एक-एक करके उसको कुरेदना शुरू किया तो समस्या का मूल कारण समझ में आ गया याद रखें एक बार रोग डाइगनोज हो जाता है एक बार रोग क्या है ये पता चल जाता है तो फिर दवाई देना आसान हो जाता है इसी तरह से यब इस बच्चे को एक-एक करके मैंने कुरेदना शुरू किया तो समस्या का मूल कारण स्पष्ट हो गया और जब समस्या का मूल कारण स्पष्ट हो गया बच्चे को नहीं मालूम था वो नहीं समझ पाया था मैंने उसको समझा आया कि बेटा इसका मूल कारण फलाना है उसके कारण ऐसा हुआ लेकिन तेरी वीर मम्मी ने तुझे आज तीन साल सपोर्ट किया और अब मैं तुमको वो तरीका बता रहा हूँ जिसकी मदद से तुम इस जो मानसिक आकरशन और परिट्षा है उससे पूरी तरह से बाहर आ जाओगे फिर मैंने उसका तरीका वगरा बताया उसकी मा को भी बुला कर मैंने कारण बताया कारण बताया तो उन्हेंने सर पकड़ लिया कि बड़े भईया कई बार छोटी छोटी बातें कितनी बड़ी समस्याएं पैदा कर देती है बस इस बच्चे की समस्याएं ये थी कि दोपहर को जिस घर में वो घंटे दो घंटे बैठकर अपने मा की मा के इंतिजार करता था वहाँ एक बार अशलील चित्रों से भरा हुआ साहिती उसके हाथ में पढ़ गया बस उसके साथ साथ उसके मन के एमोशन्स बदलने लगे जब ये बात डाइगनोस करके जब मैंने बच्चे को बताई मा को बताई तो माने सर पीट लिया कि बड़े भीया जरह सी लापरवाही से मेरे बच्चा बर्वाद हो गया था मैंने कहा कि नहीं तुमारी लापरवाही नहीं है बच्चा Ah mean जब जाता है तब क्या किया चीजे जो है वो देखेगा ये तुम घोड़े की आँख तांगे में घोड़े की आँख जैसे बंद करते वैसे इसकी आँख तो बंद नहीं कर सकती लेकिन तुमने बच्चे के साथ एक खुलाव यवहार के इसकारेंट बच्चे ने सब तुमको बताया और तुमने बच्चे को दोश नहीं दिया, बच्चे को उलाहना नहीं दिया, बच्चे की बुराई नहीं की इसलिए वीर मां तुम हो जिसने अपने बच्चे को बचा लिया इसके साथ साथ वो माँ और बच्चे चले गए और उसकी समस्या हमेशा हमेशा के लिए हल हो गई कौन है इस घटना में जिसने सबसे महतवपूर नो रोल अदा किया आप कहेंगे कि शास्त्री अंकल आप हैं जिनने रोल अदा किया सच है एक ट्रेंड काउंसलर होने के कारण मैं समस्या जल्दी पकड़ सका जबकि वो बहन नहीं पकड़ सकी लेकिन अकेला मैं नहीं हूँ इस घटना का मुख्य पात्र वो बेहन भी इस घटना की मुख्य पात्र है जो बुद्धिमती है और बुद्धिमती होने के कारण ज्यानवती होने के कारण जब उसने अपने बच्चे की समस्या सुनी तो बच्चे को दोश देने के बदले बच्चे को जितनी उसकी समझ थी उस हिसाब से बच्चे की काउंसलिंग की और सबसे बड़ी बात नियमित रूप से बच्चे के सर पे हात रख कर प्रार्थना करती थी और बच्चे से बोलती थी कि बेटा जब भी ऐसी भावनाय तुमारे मन में भड़कती हैं तो दोड़के मम्मी के पास आना, अपने मित्रों को मत बताना, अपनी बहन को मत बताना, इवन डाड़ी को फिल हाल बताने की जरूरत नहीं है, मैं ये समस्या हल करने की कोशिश करू मुझे अपने बेटे को सौप दिया, इस बात को याद रखें, प्रभू का वच्चन जो कहता है, एक आन, एक मिनिट, कोई मोबाइल फोन बारबार ओन हो रहा था, उस बुद्धिमती माने, उस ग्यानमती माने अपने बच्चे को हमेशा हमेशा के लिए बरबाद होने से बचा लिया, इस तरह के अशलील साहीत ये, जब बच्चों के हाथ में पढ़ जाता है, बड़ों के हाथ में पढ़ जाता है, तो वो वे बरबाद हो जाते हैं, बच अच्छे को बरबाद होने से उसकी ज्यानवती, बुद्धिवती माने बचाया। तो प्रभु का वचिन जिब कहता है कि हैर एक बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है, अपने घर का निर्मान करती है, तो उसका एक उदाहरन आज मैंने आपको बताया कि किस तरह से इ हमेशा हमेशा के लिए बरबाद होने से बचा लिया, आज वो और उसकी पतनी दोनों ही अच्छी नौकरी कर रहे हैं, नौकरी के साथ साथ प्रभु की सेवा के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, और वो आज भी जब उसको कोई समस्या होती है, तो मुझ से भी संपर्क करता ह क्योंकि उसकी मा ने उसको बता दिया था कि ये मेरे बड़े भीया हैं, और जो चीज मैं सॉल्व नहीं कर सकती, वो बड़े भीया सॉल्व कर सकते हैं, और तब से वो ना के अवल अपनी मा के संपर्क में हैं, मा के जो बड़े ब्रदर हैं, बड़े भीया, मा के बड़े भ यह विश्य अभी समाप्त नहीं हुआ है, मैंने सिर्फ एक लड़के का उदाहर इंदिया भी और भी है, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, आप किस तरह की माँ है, यदि आपका बेटा आकर आपसे कहता है कि ममी, आज वो फलानी लड़की जो मेरे क्लास में पढ़ती थी, उ हाई मा, तू अभी अंडे से बाहर नहीं निकला, और तू प्रेम करने लगा, देखे, उस ने आकर कहा कि उस लड़की ने बोला, लेकिन आपका जवाब अपने बेटे को दोश देने का है, यह आपका विवहार है क्या, या अरे, तू अभी से प्रेम वेम के चकर में रखें, एक मा के लिए जरूरी है कि वो इस बात को समझे कि बेटा या बेटी हर चीज खुल के मा के साथ बोल लेते हैं, और जब बच्चा बोलता है तो उसको तसली चाहिए, उसको सांत बना चाहिए, इसलिए मा एक बुद्धिमती, ज्यानवती स्तरी के रूप में बच् करें, इसके लिए जरूरी है कि हम जिन्दगी भर, जीवन भर प्रभु की और से जो ज्यान मिलता है, उसको प्राक्त करने की कोशिश करें, प्रभु ने मदद की तो हम अगले हफते भी इसी पत को देखेंगे, जिस तरह से मैंने एक लड़के का उदाहर इंडिया था, उस मैं फिर से क्लोजिंग में याद दिलाना चाहता हूँ, कि एक बुद्धिमती मा, एक ज्यानवती मा बनने की कोई उमर नहीं है, और ज्यान प्राप्ती कभी समाप्त नहीं होती है, यदि आप अपने जीवन में एक ज्यानवती मा हैं, तो इस बात को याद रखें, कि आपक रिक्वस्ट करेंगे, इन बातों को समझने के लिए प्रभू आप सब की मदद करें, प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा, शास्त्री जी बाइ क्लिक कर दें, उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें, बस, हो गया काम, अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी, इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प् जै मसीह की